BJP विधायक मौजूद है। सर, क्या कहना चाहें, आज आप लोग अरविंद केजरीवाल को लेकर सड़क पर उतरे थे, उनके पार्टी कार्यालय का घेराव किया, क्या कहेंगे?
हाँ, निश्चित रूप से हम delhi की जनता के लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं और delhi अपने हक की लड़ाई लड़ रही है। पानी मिल नहीं रहा है, बाढ़ का नियंत्रण उनका फेल रहा, दूसरों पर आरोप मढ़ने की रणनीति करते रहते हैं। अभी तो निगम उनके हाथ आ गए नहीं तो अभी निगम पर भी आरोप डालते, कभी पड़ोसी राज्य पर डालते, कभी केंद्र पर डालते, कभी एलजी पर डालते। अपनी जिम्मेदारियों का वहन वो नहीं करते हैं। उनको कुंभकर्णी नींद से जगाने के लिए आज भारतीय जनता पार्टी delhi प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा जी के नेतृत्व में ये विशाल प्रदर्शन हुआ है और हम उनको चेतावनी देते हैं, अपनी कुंभकर्णी नींद से जागें, वरना delhi की जनता आती है आपका तख्तोताज उखाड़ कर फेंक देगी।
सर, उनका एक ही मुद्दा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुझे delhi के अंदर काम नहीं करने दे रहे। इसी मुद्दे को लेकर हर delhi के अंदर भी प्रचार करते हैं, यही मुद्दा delhi के बाहर भी करते हैं, उसको लेकर।
मैंने वही तो कहा ना, दूसरों पर दोष डालना, दूसरों पर आरोप मढ़ना, यही उनका काम है। और यही कारण है कि देश के एकमात्र मुख्यमंत्री हैं जिसने कोर्ट में सबसे ज़्यादा माफिया मांगी हैं, लिखित माफिया मांगी हैं, क्योंकि उनके आरोप अनर्गल होते हैं, इसके कारण माफ़ी मांगनी पड़ी। क्या इसके बारे में वो कुछ कहेंगे? तो वो काम से बचने का बहाना ढूंढते हैं, दूसरों पर आरोप मढ़कर अपनी जिम्मेदारियों से भागना चाहते हैं। यही चरित्र है उनका असली, और जिसमें वो एक्सपोज हो रहे हैं।
delhi में बाढ़ आई, लेकिन एक बार फिर उन्होंने कहा कि delhi सरकार या एलजी साहब ने मुझे काम करने में रोकना और लोग जो मूलभूत सुविधाएं हैं बाढ़ क्षेत्र में पीड़ित को वहां भी नहीं पहुंच पाए सही से, उसको लेकर क्या कहेंगे?
बेबुनियाद आरोप हैं। केजरीवाल जी में हिम्मत है तो श्वेत पत्र लाएं delhi जल बोर्ड पर, हम मांग करते हैं इसकी, वो नहीं लाएंगे। वो delhi विधानसभा का सत्र बुलाएं इन मुद्दों पर, वो नहीं बुलाएंगे। इसलिए वो अनर्गल प्रलाप करते हैं, तथ्यहीन बातें करते हैं। मुझे नहीं लगता कि उनके आरोपों में कोई दम है। वो काम चोर हैं, काम से भागने वाले हैं।
तो ये थे bjp विधायक जिन्होंने साफ तौर से कहा है कि केजरीवाल न विकास करना चाहते हैं, सिर्फ आरोप प्रत्यारोप की राजनीति सिर्फ केंद्र सरकार पे लगाना चाहते हैं। अब ये देखना होगा कि आखिर delhi bjp सड़कों पर लगातार केजरीवाल के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रही है, आखिर जो 2025 का जो विधानसभा चुनाव होगा उसको लेकर कितना काम कर सकती है, ये तो देखने वाली बात होगी। Shivam Pandey, TNP news, Delhi.